आप देख रहे हैं YouTube चैनल वोकल ओफर्मिक दोस्तों आज की वीडियो में आपको एक इंक्रस्टिंग सी एक वीडियो लेके हैं आप लोगों के लिए क्योंकि मैं बेस्टर समझा को मैं आप लोगों को एक वीडियो बना के जो है इंडॉर होता है दर्मयान में इसके एक पाइप होता है तो इसको किस तरह यह वर्ख करता है लेकिन मुझे अफसोस है यह कहले के लैक आफ नॉलिज है कि लोगों को नहीं पता कि यह स्प्लिक्स यूनिट्स जो है यह किस तरह काम करते है तो मैंने सोचा क्यों नहीं बना जो है और इसी तरह जो इंडॉर है वहां से जो है कूल एर आती है ठंडी हुआ आती है तो किस तरह यह इस प्लिक्स यूनिट्स वर्ख करता है तो मुझे ज्यादा दर लोगों ने जो आंसर किया वो यह किया कि जो कमरे की गरम हवा है वह आउडूर जो है वह अपने फैन क जरीए exhaust कर देता है और ठंडी हवा को जो है वो अंदर ले आता है जिसकी वज़ा से जो है कमरा ठंडा हो जाता है और कमरे की गरम हवा जो है वो बाहर निकल जाती है तो दोस्तों अगर आप लोगों को भी यही आप लोग यही सोचते हैं तो आप इस वीडियो को लाइक कर द दीजेगा क्योंकि आपको मैं इसकी सारी इंफर्मेशन अब दूँगा तो दोस्तों अब मैं आपको बदाता हूं किस तरह यह वर्ग करता है रियल में तो आपको पता है कि आउट्डोर जो है उसके अंदर एक कंप्रेसर लगा होता है इसकी अंदर गैस बरी जाती है जिस सब्सक्र ל- prevented और के यूनिट में फिल कर वाएं तो अब आपको मैं दूता हों कि अध़र Greg économique काम करता है कि जो घ्यार हों यह हौर्ट जो है वो जाती है कंप्रेसर जो है कंप्रेसर करता है थिस अधर आप उसकु वह इंडोर जो होता है उसके एवैपरेटर गोर्श अगर आ अवाली जो है उसके अंदर पाइप जो है । भोशन वाईख जो है शॉत को कोईड़ बोली होते है वहुआ इ॥ वह जो अवन नीचे एक ब्लॉर जो है वह लगा होता है तो जैसे यहँ भूमता है तो वह जो गरम हवा है कमरे की ही हवा कहीं और से नहीं आती ना जाती है सिर्फ कमरे की हवा है वो अवैपरेटर में से होकर सरकुलेट होती है नीचे बलोर से और ये पूरे कमरे की हवा को ऐसे एक सरकुलेट करता रहता है तो अवा गरम हवा उसमें जाती है वैपरेटर में और ठंडी कॉाइल में से होकर वो अवा ठंडी हो जाती है इसी तरह ये जो गैस है ये इस दुरान गरम हो जाती है क्योंकि कमरे की गरम हवा उसके साथ जब टच होती है तो वो गैस गरम हो जाती है तो ये जो गैस है ये दोबारा जो है कंप्रेसर के कंडेंसर में जाती है जो के उपर एक कौाइल लगा होता है आउटडूर के अंदर और एक बड़ा सा फैन लगा होता है तो वो जो गैस है वो फैन जो है उस गैस को ठंडा करता है तो जैसे ही वो वहां पर गरम होके जाती ह है तो वो जो गरम हवा है वो fan बाहर फैंकता है जो कि लोग समयते हैं कि यह कमरे की गरम हवा है जो नीचे से उपर एसी ने खैंच ली है और उसको थ्रो करा करा है लेकिं ये इस कोईल को ठ्णडा करने के लिए लो फैं लगा होता है और जैसे रही वर गैस जो है दोभार्द वहां से सर्कुलेरत होती है जाती है और अगर आपका जो कंप्रेसर है वह चल रहा है तो तो जो हैं इस ici सर्कुल को चला रहा है कि वो गरम हवा को कंप्रेस करके अवैपरेटर ईंड़र में बेचता है उसके बढ़ वहां से जो गैस के आती है वो कंडेंसर में आती है जो आउट्डiami के पछे क्वाइल होता है ऊसमें सर्कलेट होती है यहшिति उसका जो फैन है वो उसको ठंडा करता है और गरम हवाई से लिए वहाँ से आपके आउंडोर में से आती है और ये सर्कल जो है चलता रहता है और आपका एसी आपके रूम को जो है ठंडा कर दता है तो दोस्तो अमीद करता हूँ कि आपको इस बात की समझ आ गई होगी अगर आपको कोई confusion अभी भी बाकी है तो आप इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जाके मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं मैं वहाँ पर आपको इसका reply जूर करूँगा तो दोस्तो अगर आपको ये बात समझ आ गई है तो आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दें अगर आप मेरे चैनल पे ने हैं तो इसको आप लोग सबस्क्राइब कर लें और नेक्स वीडियो तक मुझे अजाज़त दें अलाहाफेज